नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी आवाज़ मेरी पहचान में। मैं ऋतिक। आज हम बात करेंगे lata mangeshkar के बारे में। lata mangeshkar के बिना भारतीय संगीत की कल्पना भी नहीं की जा सकती, फिर चाहे बात हिंदी फिल्मों की हो या फिर भारतीय संगीत की। lata mangeshkar की आवाज़ का जादू हर दिल पर चलता है। आइए देखिए lata mangeshkar जी की पुण्यतिथि पर हमारी ये खास रिपोर्ट।
मेरी आवाज ही पहचान है, भारत की शान है lata mangeshkar, सबसे सुरीली सबसे अनमोल lata mangeshkar, भारत रत्न से सम्मानित स्वर कोकिला लता। भारत रत्न lata mangeshkar भारत की अनमोल धरोहर हैं। वो एक ऐसी मशहूर पार्श्व गायिका थीं जिन्होंने लगभग छह दशकों से भी ज्यादा समय तक संगीत की दुनिया पर राज किया, संगीत की दुनिया को अपने सुरों से नवाजा। भारत की स्वर कोकिला lata mangeshkar ने 20 भाषाओं में तीस हजार से भी ज्यादा गाने गाए। उनके गीतों ने कभी रुलाया, कभी हंसाया, तो कभी दिल के जख्मों पर मरहम लगाया, तो कभी सीमा पर खड़े जवानों का हौसला बढ़ाया। उन्होंने खुद को पूरी तरह से संगीत को समर्पित कर दिया था। lata mangeshkar जैसी शख्सियतें धरती पर बार-बार नहीं आती और आती हैं तो अपनी अमिट छाप छोड़ जाती हैं। कुमारी लता दीनानाथ mangeshkar का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर में 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। lata mangeshkar का नाम पूरे विश्व में विख्यात है। lata mangeshkar के पिता दीनानाथ mangeshkar एक कुशल रंगमंच के गायक थे। दीनानाथ जी ने लता को तब से संगीत सिखाना शुरू किया जब वो केवल पाँच वर्ष की थीं। उनके साथ उनकी बहनें आशा, उषा और मीना भी गाना सीखा करती थीं। उन्नीस सौ बयालीस में हृदय गति के रुक जाने से उनके पिता का देहांत हो गया था। तेरह वर्ष में ही लता जी को परिवार की सारी जिम्मेदारियां अपने नाजुक कंधों पर उठानी पड़ी। जाहिर है पिता का साया अगर इतनी कम उम्र में सर से उठ जाए तो जीवन फिर आसान नहीं रह जाता। जीवन में इस मुकाम तक पहुंचने में लता जी को अनेक संघर्षों का सामना करना पड़ा। उन्नीस सौ बयालीस में पहली बार गाने का पार्श्व अनुभव, उन्नीस सौ तिरालीस में पहला हिंदी गाना, उन्नीस सौ सैंतालीस में हिंदी फिल्मों में पार्श्व गायन के रूप में पहला गीत, उन्नीस सौ उनचास में प्रसिद्ध फिल्म बरसात, अंदाज, दुलारी और महल, उन्नीस सौ पचास में वो फिल्मों में सबसे ताकतवर महिला बनी। लता जी ने हर मूड के गाने गाए हैं। एक तरफ जहां एक से बढ़कर क्लासिकल गीत गाए तो वहीं वेस्टर्न गाने तो धूम मचा कर रख दिया। lata mangeshkar एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्हें कोई पुरस्कार नहीं बल्कि पुरस्कार ही लता को पाकर खुद को सम्मानित महसूस करता है। पद्म भूषण, पद्म विभूषण, दादा साहेब फाल्के और भारत रत्न, इन सभी पुरस्कारों से उन्हें सम्मानित किया जा चुका है। lata mangeshkar भारत के दिल में बसती हैं और उन्हें हर आम और खास आदमी अपने अंदाज में सम्मान देना चाहता है। मशहूर फिल्म मेकर श्याम बेनेगल ने लता के बारे में कहा था, lata mangeshkar के जैसा कोई और हुआ ही नहीं है। मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार ने लता जी के बारे में कहा, लता जी की आवाज एक करिश्मा है। लता जी की आवाज कुदरत का एक करिश्मा है। वहीं अमिताभ बच्चन कहते हैं कि lata mangeshkar की आवाज इस सदी की आवाज है। प्रसिद्ध गजल गायक जगजीत सिंह ने लता जी के लिए कहा था कि 20वीं सदी की तीन बातें याद रखने लायक हैं। एक चांद पर आदमी की जीत, दूसरा बर्लिन की दीवार का टूटना और तीसरा लता का जन्म। तो शाहरुख खान ने लता जी के लिए अपने दिल की बात कुछ यूं कही, मेरी ख्वाहिश है कि मैं किसी अभिनेत्री की भूमिका निभाऊं और मुझे पर्दे पर लता जी की आवाज पर अभिनय करने का मौका मिले। आइए अब जानते हैं इस महान सुर कोकिला के जीवन से जुड़ी कुछ दिलचस्प और रोचक बातें। लता जी को संगीत के अलावा खाना पकाने और फोटो खींचने का बहुत शौक था। साल 1974 में दुनिया में सबसे अधिक गीत गाने का गिनीज बुक रिकॉर्ड उनके नाम पर दर्ज है। अपना पहला गाना lata mangeshkar ने मराठी फिल्म किती हसाल को 1942 में गाया था। उन्होंने 1980 के बाद से फिल्मों में गाना कम कर दिया था और कहानी, संवाद आदि पर अधिक ध्यान देने लगी थी। लता जी ही एकमात्र ऐसी महिला गायक रहीं जिनके जीते जी भी उनके नाम से पुरस्कार दिए जाते हैं। लता जी जब भी रिकॉर्डिंग के लिए जाती तो जाने से पहले कमरे के बाहर अपनी चप्पलें उतार कर जाती थी और फिर 92 साल की उम्र में ये सुरीला सफर थम गया। lata mangeshkar का निधन 6 फरवरी 2022 को हुआ। उनका 29 दिनों से मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में इलाज चल रहा था। रविवार सुबह आठ बजकर बारह मिनट में उन्होंने आखिरी सांस ली। पूरा देश शोक की लहर में डूब गया। कुदरत lata mangeshkar जैसी शख्सियत को एक ही बार बनाता है और फिर सांचे को तोड़ डालता है। lata mangeshkar अब हमारे बीच में नहीं है, लेकिन गीत बनकर वो हर हिंदुस्तानी के दिलों में हमेशा के लिए बसी हुई हैं।